कल यूपी में पहले चरण की अट्ठावन सीटों पर मतदान हुआ, मत प्रतिशत कम हुआ है 2017 के मुकाबले। शहरी वोटर सुस्त रहा है, ग्रामीण वोटरों ने जमकर के प्रतिभाग किया है। अब इसके क्या मायने निकाले जाएं? भारतीय जनता पार्टी का इतिहास कहता है कि इसका वोटर जो है वो शहरी ज्यादा है, ग्रामीण वोटर अलग-अलग पार्टियों में बंट जाता है। तो ऐसे में सवाल खड़ा होता है कि अगर शहरी वोटर सुस्त रहा है और ग्रामीण वोटर तेजी से वोट कर रहा है तो फायदा किसका है, नुकसान किसका है? अब जाहिर है वोट तो मत पेटी में बंद हो गया है, तो निर्णय आने से पहले कोई साफ सुथरा आंकलन या निर्णय नहीं लग सकता है। लेकिन अगर हम इतिहास में झांक करके और वोटिंग पैटर्न को देख करके अंदाजा लगाएं तो लगा सकते हैं कि नफा नुकसान किसका है। तो आइए इस वीडियो में समझते हैं कि क्या ग्रामीण वोटों के बढ़ने की वजह से समाजवादी पार्टी का फायदा हुआ है और शहरी वोटरों की सुस्ती भारतीय जनता पार्टी को खलने वाली है। आइए समझते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है अनुराग मिश्रा और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। ग्रामीण वोटर मतलब क्षेत्रीय पार्टियां जिसमें भारतीय जनता पार्टी शामिल नहीं होती है। अब इसको लेकर के दो मत बन रहे हैं। पहला ये कि ग्रामीण क्षेत्रों में सपा गठबंधन को जबरदस्त बढ़त हासिल होती दिख रही है। आवारा पशुओं से छुटकारा, महंगाई, बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा था। कोरोना काल में तकलीफ जो है वो ग्रामीण इलाकों में भी हुई है, इस वजह से भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होता दिख रहा है और सपा गठबंधन को फायदा हो रहा है। अब इसको लेकर के दूसरी राय भी बन रही है ग्रामीणों पर ही। भाजपा ने गांव में शौचालय बनवाया है, गरीबों को घर दिया है, फ्री में राशन दिया है, मनरेगा में रोजगार दिया है, खाद दी है, किसानों को दो हजार रुपए की तीन किश्तें दी है। ये दूसरी राय है जो बता रही है कि ग्रामीण वोटर इस बार भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े नजर आ रहे हैं। अब इन दोनों मतों को देखने के बाद किस नतीजे पर पहुंचा जाए? शहरी वोटर अगर सुस्त हुआ है तो अभी आंकड़े निकल करके आ रहे हैं, जो अभी निकल करके आ रहे हैं, तो पहले चरण पर मामला बराबरी का या थोड़ा सा सपा आरएलडी के पक्ष में मामला जाता हुआ नजर आ रहा है। कैराना विधानसभा में पचहत्तर फीसदी के आसपास वोटिंग हुई है और नाहिद हसन की गिरफ्तारी के बाद हमने देखा था कि किस तरीके से सेंटिमेंटल गेम खेलना शुरू हो गया था और जिसका फायदा समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल के गठबंधन को मिलना तय था। दूसरी तरफ हमने देखा कि इस बार भारतीय जनता पार्टी ने जो कैंपेनिंग ग्रामीण इलाकों में की थी, अमित शाह ने पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गांव में लंबे वक्त तक घर घर जाकर के डोर टू डोर कैंपेनिंग की, इसका असर गांव में भी फैलने की पूरी उम्मीद थी। दिल्ली के करीब ही नोएडा है, वहां पर तकरीबन अट्ठावन फीसदी वोटिंग हुई है जो पिछले साल से ज्यादा है। ये अब किसके पक्ष में जाएगा ये तो साफ सुथरा दस मार्च को पता चलेगा, लेकिन नोएडा में बढ़ा हुआ वोट प्रतिशत भारतीय जनता पार्टी के लिए राहत की सांस लेने वाली चीज है। और इन तमाम मुद्दों से हट करके हम इस चीज को नहीं भूल सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने राम मंदिर को बड़े अच्छे ढंग से कैश करवाने की कोशिश करी है। काशी विश्वनाथ और मथुरा, इन इन दोनों जगहों को लेकर के ही बातचीत करी है। प्रधानमंत्री मोदी ने पूरा डेरा डाल दिया था, लगातार तीन बार उत्तर प्रदेश एक महीने के दरमियान मोदी जी आए। तो इसके बाद कुल मिलाकर के कहानी जो बनी थी कि इसके आगे जो छोटे-छोटे मुद्दे थे उनके आगे भारतीय जनता पार्टी ने हिंदू मुसलमान का कार्ड खेल दिया था जिसके बाद ध्रुवीकरण के चांसेस ज्यादा बढ़ गए थे। लेकिन सामने जयंत चौधरी और अखिलेश यादव ने भी अपने स्तर से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ मजबूती से मोमेंटम बनाने की कोशिश करी है। अब एक राय और इसको लेकर के चल रही है जो बिहार से जुड़ती है। बिहार में तेजस्वी यादव को लेकर के पिछले विधानसभा चुनाव में तगड़ी हवा थी, लेकिन जब नतीजा आया तो सबसे बड़ी पार्टी तो थी, लेकिन बाद में सरकार नहीं बन पाई। अखिलेश यादव के साथ भी ऐसा होने की 50-50 फीसदी संभावना है, क्योंकि लेकिन यहां पर एक फैक्टर है कि अखिलेश यादव के साथ जयंत चौधरी भी हैं और भारतीय जनता पार्टी के पास ऐसी किसी बड़ी पार्टी के साथ गठबंधन करने का ऑप्शन नहीं है जो 50 प्लस सीटें जीत रही हो। लेकिन अगर हम अखिलेश यादव और जयंत चौधरी को एक ही ब्रैकेट में रखें उत्तर प्रदेश के लिहाज से, क्योंकि जयंत चौधरी पश्चिमी उत्तर प्रदेश देख रहे हैं और अखिलेश यादव मध्य और पूर्वी उत्तर प्रदेश देख रहे हैं, तो एक तरीके का दोनों को मिलाकर के एक बन रहे हैं। और बिहार में अकेले तेजस्वी यादव थे, तो उनको अगर बराबर कर दें तब भारतीय जनता पार्टी प्लस में जा सकती है, ये एक राय है। अब इसके अलावा एक और राय है जो तीसरी है, वो ये है कि असदुद्दीन ओवैसी और मुसलमान वोटर, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बड़ी संख्या में बड़ी संख्या में सीटों पर मुसलमान वोटर निर्णायक भूमिका में रहते हैं। वोटिंग से चंद रोज पहले असदुद्दीन ओवैसी के ऊपर हमला होता है, उसके बाद मुसलमान वोटरों में एक अलग तरह का माहौल बनना जायज था और वैसा हुआ भी। और इसका फायदा किसको होता है होगा, जो हमेशा से कहा जाता है उसी को फायदा होगा, भारतीय जनता पार्टी को, क्योंकि मुसलमान वोट भारतीय जनता पार्टी का पारंपरिक वोट नहीं माना जाता है। और जैसे इस बार एग्रेसिव प्रचार भारतीय जनता पार्टी ने किया है, अमित शाह को पश्चिमी उत्तर प्रदेश की कमाल संभालने को कही, उसके अलावा योगी आदित्यनाथ कैराना को शिमला बना रहे थे, तो उसका साफ मतलब था कि भारतीय जनता पार्टी जाति के आधार पर वोटों के बिखराव या जोड़ घटाव से ऊपर उठ करके धर्म के आधार पर ध्रुवीकरण कर रही है। और दूसरी तरफ ओवैसी भी यही कर रहे थे, ये भी धर्म के आधार पर ध्रुवीकरण कर रहे थे। अब अगर आज से 10 साल पहले जाए तो मुसलमान वोट जो था वो सपा बसपा में बंटता था, जिस चुनाव के दौरान जो पार्टी माहौल बनाने में कामयाब होती थी मुसलमान उसे वोट कर देता था। लेकिन इस बार ऐसा नहीं था, ओवैसी मजबूती से प्रतिभाग कर रहे थे और मुसलमान वोटरों के पास इस बार अपना एक बड़ा चेहरा था जो उनका अपना था। तो इस बार बड़ी संख्या में मुसलमान वोटों का ओवैसी की तरफ जाना लाजमी है, जिसका साफ नुकसान समाजवादी पार्टी को होगा और ऑटोमेटिक इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को होगा। इसके अलावा आगे अभी छह चरणों की वोटिंग बाकी है, क्या कुछ होगा वो समीकरण देखने वाले होंगे। पहले चरण की वोटिंग को लेकर के आपकी क्या राय है और आपको क्या लगता है कि किसका नफा किसका नुकसान, कौन प्लस में जा रहा है कौन माइनस में जा रहा है, ये भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। वीडियो को साझा करिए। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। कैमरे पर मेरे साथ ओम प्रकाश हैं। शुक्रिया।